नमस्कार दोस्तों, आज है तीन दिसंबर और तीन दिसंबर को एक बार फिर से मैं अपने चैनल पे एक ऐसे स्टॉक मैं आपके सामने प्रेजेंट करूँगा जो एक साल के बहुत ही निचले स्तर पे मौजूद है। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं 240 का हाई बना के ये स्टॉक अभी 130-32 पे ट्रेड कर रहा। इस स्टॉक पे इतनी पोटेंशियल है कि आप इस पे पोजीशन बना के ये स्टॉक पे एक छोटा सा इन्वेस्टमेंट आपके लिए आने वाले टाइम में एक बहुत ही प्रॉफिटेबल कॉल होगा। देखिए, इस स्टॉक का नाम दिखाने से पहले मैं इसके थोड़ी सी फंडामेंटल्स आपके सामने प्रेजेंट करने की कोशिश करूँगा। प्लीज़ पेशेंटली इस चीज़ को देखिएगा, इस स्टॉक का नाम देख के आप ना भागिएगा। देखिए, पहला स्टॉक, पहले मार्केट कैप की बात करते हैं, आठ सौ तिरपन करोड़ की मार्केट कैप, हाई लो आपने देख लिया। बुक वैल्यू एक से एक रुपये का है और एक सौ एक रुपये का बुक वैल्यू, और साथ ही आर ओ सी अभी भी इसका सत्रह परसेंट का है। इसके बाद भी जबकि स्टॉक काफ़ी करेक्ट हुआ है। बारह के आसपास में आर ओ ई है जो कि बहुत ही बेहतरीन है। प्रमोटर्स की होल्डिंग बहत्तर पॉइंट तिरासी परसेंट और एक भी परसेंटेज गिर भी नहीं। ये इस स्टॉक को एक लंबे समय के लिए आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए भी देख सकते हैं, जो इसे खास बनाती है ये प्रमोटर्स की होल्डिंग होल्डिंग। साथ ही अगर बात करेंगे तो कंपनी की जो डेट है वो ज़ीरो है। ये और एक अट्रैक्टिव पॉइंट है जो इस स्टॉक को बनाती है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए। ये परफेक्ट स्टॉक और काफ़ी करेक्शन पे मिल रहा, तो इस स्टॉक पे करेक्शन का मज़ा लीजिए, इस स्टॉक को बाइंग कीजिए। मैं स्टॉक का नाम दिखाता हूँ और उसके बाद इसका काम दिखाऊंगा। सबसे पहला स्क्रीन पे नज़र आ रहा है क्विक हिल टेक्नोलॉजी। इस कंपनी का नाम आपने सुना होगा, जिनके पास कंप्यूटर है, लैपटॉप है, उनके पास इसका एंटीवायरस सॉफ्टवेयर आपके पास मौजूद होगा। देखिए, कंपनी ने कुछ चीज़ें अभी हाल फिलहाल पे दो तीन महीना पहले एक साइन किया है यूएस के साथ। Quick Heal technology received a patent for the anti ransomware technology. ये यूएसए के साथ इनका डील हुआ है, सबसे पहली चीज़। और अगर इनका प्रॉफिट लॉस का स्टेटमेंट देखें तो 2019 का मैं आपके सामने प्रेजेंट करूंगा। उससे पहले आप चार्ट देख लीजिए, काफ़ी करेक्ट हो चुका, 240 का माल 140 पे मिल रहा है। इसे ग्रैब कीजिएगा दोस्तों, अगर आप चाहते हैं एक इन्वेस्टमेंट के तौर पे, ना कि इंट्राडे और शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के लिए आप इस पे बने रहें। देखिए, सबसे पहली चीज़ देखिए, कंपनी का 2015 से लेकर सितंबर 19 तक का सेल्स मौजूद है। इस बार का सेल्स काफ़ी बड़ा है, निन्यानवे करोड़ के आसपास में इनका सेल्स हुआ है, ये चीज़ देख लीजिए। ऑपरेटिंग प्रॉफिट, ऑपरेटिंग प्रॉफिट अच्छा खासा, इस साल का सबसे बेहतरीन ऑपरेटिंग प्रॉफिट नज़र आ रहा। देखिए, बाकायदे आप दिसंबर 2018 से सितंबर 2019 तक का अगर देखेंगे तो सबसे ज़्यादा 48 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। प्रॉफिट बिफोर टैक्स की बात करें तो 50 करोड़ का, जो कि ये सितंबर 2018 में था इनका, उससे आ, के आसपास में आप मान सकते हैं। पिछले तीन क्वार्टर से इन्होंने 50 का प्रॉफिट नहीं निकाल के दिया, बट इस क्वार्टर में 50 का प्रॉफिट भी निकाल के दिया। नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट भी अच्छा खासा आपको नज़र आएगा। देखिए नेट प्रॉफिट जो कि कम हो गया था कंपनी का पिछले तीन क्वार्टर से 16 करोड़, 28 करोड़, 12 करोड़, वो सैंतीस करोड़ का हुआ। तो कंपनी में एक अच्छी सेल्स दिख रही, एक अच्छा प्रॉफिट दिख रहा, और क्या चाहिए आपको? कुछ भी नहीं चाहिए। तो ये एक कंपनी डिविडेंड यील्ड भी मेंटेन करके रखी है, दो परसेंट का डिविडेंड यील्ड है। और सबसे बेहतरीन जो मैंने देखा है कि कंपनी डेट फ्री है, कंपनी के पास एक भी रुपये का कर्ज नहीं है, वो भी कंसिस्टेंटली 2012 से लेकर 2019 तक। ये इस स्टॉक को एक बहुत ही बेहतरीन स्टॉक बनाता है, जो कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए काफ़ी बेहतरीन विकल्प होगा। कंपनी बहुत ही बेहतरीन प्रदर्शन कर रही है। आपको पता है क्विक हिल के बारे में, क्विक हिल काम क्या करती है। ये 1995 में आ, इनका जो था C A T A computer services provide करवाती है, तब उस समय ये पब्लिक कंपनी नहीं बनी थी। और इसके बाद सॉरी ये पब्लिक कंपनी थी 1995 में। बाद में क्विक हिल का नाम रजिस्टर्ड हुआ और ये पब्लिक कंपनी के नाम से बनी। The company is one of the leading provider of a security software products and solutions in India. ठीक है, होम होम सर्विसेज आपको पता है, होम यूजर्स हैं इनके। जैसा कि आपको क्विक हिल का आप सॉफ्टवेयर अगर यूज करते हैं तो डेफिनेटली स्मॉल ऑफिसेस में और गवर्नमेंट की स्कीम्स, गवर्नमेंट के पास भी इनका सेल्स है। तो ये स्टॉक काफ़ी बेहतरीन प्रदर्शन कर तक कर सकता आने वाले समय में, और साथ ही बहुत ही कम डिस्काउंट पे मिल रहा है, ये सबसे अच्छी चीज़ है। आप यहाँ पे अब देखिए return on assets five five years का तो बारह परसेंट का है। और साथ ही अगर हम लोग एक चीज़ और देखेंगे डिविडेंड यील्ड, डिविडेंड यील्ड यहाँ पे नज़र नहीं आ रहा, बट डिविडेंड यील्ड दो परसेंट से भी ज़्यादा है इनका। तो इस कंपनी में डिविडेंड भी मिल रहा है, क्यों ना देखिए डिविडेंड यील्ड है आपका यहाँ एक पॉइंट पैंसठ परसेंट। तो ये इस कंपनी को बेहतर बनाती है, डिविडेंड पे करती है, कंपनी डेट फ्री है, काफ़ी ज़्यादा लो वैल्यू पे मिल रहा था। इस स्टॉक को एक बार ज़रूर नज़र घुमा के देख सकते हैं दोस्तों। आने वाले टाइम में क्विक हिल जैसा डिजिटलाइजेशन हो रहा सभी जगहों पे इंटरनेट का बहुत ज़्यादा यूजेज हो रहे हैं, तो इनका भी बिजनेस बढ़ने वाला है, आप माने या ना माने। काफ़ी बेहतरीन कंपनी बन के साबित होगी आने वाले टाइम के लिए। तो इस स्टॉक को ज़रूर आप अपने पोर्टफोलियो पे जगह दें और ज़रूर देखें। एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से भी सलाह ले लें। ये स्टॉक एक बेहतर बेहतरीन प्रदर्शन करेगी और साथ ही में काफ़ी लो वैल्यूज़ पे मिल रहा है, इसीलिए ये स्टॉक अभी आप देख सकते हैं। तो चलिए इस स्टॉक के लिए इस वीडियो पे इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।
देखिए, मैंने आपको एक चीज़ नहीं दिखाई थी, यहाँ पे आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। अगर आप इसी सेक्टर पे और भी बहुत सारे स्टॉक्स मौजूद हैं, उनमें से किसी स्टॉक को भी बाइंग कर सकते हैं। L N T Infotech, L N T technology, Mindtree, Hexaware technology, N I T technology, Pristine system, Tata Elxsi, इतने सारे विकल्प हैं। बट क्विक हिल इसलिए बेहतरीन है क्योंकि डेट फ्री कंपनी है और आपको एक लो वैल्यू पे मिल रहा, इस पर एक पोटेंशियल है आगे जाके बहुत ही अच्छा प्रदर्शन करने के लिए। देखिए, अगर बात करें डिविडेंड यील्ड की, तो डिविडेंड यील्ड में ये तीसरे नंबर पे आती है, चौथे नंबर पे ये कंपनी आती है अपने सेक्टर पे। एक अच्छा स्टॉक है, कोर स्टॉक है, इसको आप देख सकते हैं। इन्वेस्टमेंट से पहले एक बार ज़रूर अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र या इन्वेस्टमेंट एडवाइज़र से ज़रूर सलाह ले लें। मेरे कहने पे आप बाइंग या सेलिंग ना करें, क्योंकि आप अपने पैसे लगाएंगे, प्रॉफिट होगा, लॉस होगा, जो भी होगा आपका होगा। तो आप भी एक तरीके से सोचने की कोशिश कीजिएगा। मैंने अपने चैनल पे इस चीज़ को अपडेट किया कि आपके दिमाग में ऐसे स्टॉक्स होने चाहिए जो काफ़ी लो वैल्यूज़ पे मिल रहे हैं। बाकी आप अपने हिसाब से डिसीजन लेके इस स्टॉक पे बाइंग या सेलिंग कीजिए। मुझे अच्छा लगा, ये स्टॉक एक अच्छा पोटेंशियल लगता है, आगे जाके आपको एक अच्छी जर्नी दिखाएगा, वो भी एक शॉर्ट टर्म के नज़रिए से नहीं, at least six to one years का नज़रिया लेके इस स्टॉक पे बाइंग कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो पे इतना ही क्विक हिल के लिए। अगर कोई अपडेट और भी आती है क्विक हिल में जो इस स्टॉक को एक रॉकेट बना सकता है, तो हमारा चैनल आप तक ये अपडेट जरूर पहुंचा देगा। वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो एक बार लाइक कीजिएगा, और अगर इस तरह के किसी भी और भी वीडियो चाहिए किसी पर्टिकुलर स्टॉक का तो हमें कमेंट कीजिए, मैं आपको आप तक वो वीडियो कंपोज करके पहुंचाऊंगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट वीडियो के साथ। नेक्स्ट।